हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे rrb ntpc के नोटिफिकेशन को लेकर, इसके अप्लाई प्रोसेस को लेकर, वैकेंसी को लेकर और क्वालिफिकेशन को लेकर। तो वीडियो में लगातार बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। आइए आगे बढ़ते हैं वीडियो में। तो जैसा कि आप देख रहे हो स्क्रीन पर, मैंने आरआरबी अजमेर की ऑफिशियल साइट खोली हुई है और इस ऑफिशियल साइट जो कि आरआरबी के अलग अलग जोन में अलग अलग साइट हैं, R R B Ajmer, R R B Kolkata, R R B Secunderabad, R R B Mumbai, इस तरह से अलग अलग साइट है जिस पर आप अपना नोटिफिकेशन देख सकते हो, वैकेंसी के बारे में देख सकते हो, एग्ज़ाम डेट के बारे में देख सकते हो और कैलेंडर को डाउनलोड कर सकते हो जो आरआरबी द्वारा दिया गया था। तो हम बात करते हैं सबसे पहले आरआरबी के जो ने जो कैलेंडर जारी किया था उसको लेकर। तो देखिए, ये जो आरआरबी के ने जो एग्ज़ाम कैलेंडर जारी किया था तो इसमें बताया गया था, मैं आपको एक बार बता देता हूँ कि इसमें बताया गया था ए एल पी जो कि जनवरी मार्च में इसके फॉर्म भर लिए जाएंगे और फॉर्म इसके सबमिट भी हो चुके हैं, लेकिन इसकी वैकेंसी इंक्रीज हुई है इसलिए इसके जोन चेंज होंगे उसके बारे में भी पता नहीं है, कब जोन चेंज करने का लिंक एक्टिवेट होगा नहीं, तो अभी इसका थोड़ा चल रहा है, लेकिन फॉर्म इसके सबमिट हो चुके हैं। उसके बाद जो टेक्नीशियन एग्ज़ाम फॉर्म थे वो भी सबमिट हो चुके हैं और इसमें भी शायद ऐसा ही होने वाला है, वैकेंसी इंक्रीज होती है फिर इसका लिंक एक्टिवेट होगा, फिर उसके बाद फॉर्म जिनने फॉर्म भरा है उनका जोन चेंज होगा, इस तरह से इसमें भी टाइम लगेगा। तो इस तरह से आप समझ सकते हो अभी इसका जोन चेंज करने का लिंक एक्टिवेट नहीं हुआ है। जुलाई मिड से भी ज़्यादा हो चुका है, दस दिन बचे हैं जुलाई को ख़त्म होने में। फिर उसके बाद टेक्नीशियन की अगर फॉर्म अगर वैकेंसी चेंज बढ़ जाती है, सॉरी बढ़ जाती है वैकेंसी, तो फिर इसका लिंक एक्टिवेट होगा, फिर इसके फॉर्म जिन्होंने फॉर्म भरा वो अपना जोन चेंज करेंगे दस दिन या पंद्रह दिन के लिए जो भी दिया जाएगा, फिर इसमें भी टाइम लगेगा। तो आप समझ सकते हो अभी ए एल पी के जो जोन चेंज करने हैं उसका भी लिंक एक्टिवेट नहीं हुआ है, तो ये जुलाई तो गया काम से। ए एल पी के जोन चेंज करने के अंदर ही जुलाई ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद दस दिन और ले लीजिए अगस्त में, तो ए एल पी के जोन चेंज करने का ए एल पी के जोन चेंज होंगे अगस्त के दस दिन और ले लीजिए। ये जब मैं बता रहा हूँ अगर आरआरबी अपने सही तरीके से काम करेगा और फास्ट करेगा तब है ये। फिर उसके बाद टेक्नीशियन के फॉर्म अगर बढ़ जाते हैं, फॉर्म क्या वो वैकेंसी बढ़ जाती है, तो फिर लिंक एक्टिवेट होगा, दस दिन लगेंगे, फिर दस दिन के लिए स्टूडेंट उसके अपने जोन चेंज करेंगे, तो कम से कम अगस्त का मिड गया, मिड मिड या बी अगस्त बीस अगस्त तक तो इस इन दोनों ये दोनों फॉर्म ही ले जाएंगे। अब बात करते हैं, मैं प्रैक्टिकली बोल रहा हूँ, आप भी समझ रहे होंगे क्या बोलना चाहता हूँ। एनटीपीसी की, एनटीपीसी मतलब अगस्त मिड से ज़्यादा हो चुका है, बीस अगस्त तक इन दोनों फॉर्म ने ले लिया है। लेकिन आपको मालूम है जूनियर इंजीनियर के बारे में बताया गया था कि इतनी वैकेंसी आने वाली है, इतनी वैकेंसी सात हज़ार प्लस थी, इत बता दिया था। लेकिन एन टी पी सी ना ग्रेजुएशन लेवल में बताया गया है ना अंडर ग्रेजुएशन में बताया गया है कितनी वैकेंसी आने वाली है। फिर इसकी वैकेंसी के बारे में बताएगा। सपोज करें R R B N T P C के बारे में बताता है कि कि ग्रेजुएशन में इतनी वैकेंसी आने वाली है, टेन प्लस टू में इतनी वैकेंसी आने वाली है, तो मतलब अगस्त भी गया। फिर उसके बाद R R B N T P C की के लिए लिंक एक्टिवेट करेगा फॉर्म भरने के लिए, तो मतलब अगस्त से सितंबर के फर्स्ट वीक से ही फॉर्म स्टार्ट हो सकते हैं इस हिसाब से, जिस हिसाब से मैं बता रहा हूँ। और प्रैक्टिकली भी इसी तरह से होगा। ऐसा नहीं है कि ए एल पी के जोन चेंज किए जा रहे हैं, टेक्नीशियन के जोन चेंज किए जा रहे हैं, एन टी पी सी की वैकेंसी के लिए फॉर्म भरे जा रहे हैं, ऐसा तो हो नहीं सकता। एक ही साइट पे एक ही लिंक को एक्टिवेट कर सकते हैं आर आर बी जो अभी तक देखा गया है, क्योंकि अगर एक साथ करना हो तो सबके एक साथ फॉर्म सबमिट हो जाते, तो अलग अलग ही करता है R R B. N T P C के हैं तो एन टी पी सी करवाएगा, ए एल पी के फॉर्म आ रहे हैं तो ए एल पी के फॉर्म भराएगा, एन टी पी सी के लिए एन टी पी सी का अलग अलग करता है। तो मतलब सितंबर के स्टार्टिंग में ही हो सकता है जहाँ तक संभावना है। तो देख लीजिए, तैयारी करते रहिए, जितनी लेट तैयारी करोगे उतना ही आपका प्रॉफिट है, उतनी ही वैकेंसी आपके हाथ में है, अपनी पोस्ट आपके हाथ में होगी। तो टेंशन मत लीजिए, फॉर्म तो आपके आने वाला है, लेकिन थोड़ा डिले हो रहा है तो बता देते इतनी वैकेंसी आएगी, इतनी वैकेंसी आने वाली है एन टी पी सी ग्रेजुएशन में, टेन प्लस टू में, तो थोड़ा सही रहता है, स्टूडेंट को पढ़ने के लिए मोटिवेशन मिलता है कि इतनी वैकेंसी के लिए मैं पढ़ रहा हूँ। तो जो भी कोई इन्फॉर्मेशन आती है तो मैं आपको ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। बाकी मैं जो बोलता हूँ बिल्कुल रियल होता है, सच होता है, और जो कि आप समझ रहे हो प्रैक्टिकल होता है, और कोचिंग वालों की तो नहीं जो हवा में बात करते हैं। बाकी आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर यकीन है तो मुझ पर, वीडियो को लाइक कर दीजिए। बाकी इन्फॉर्मेशन आती है मैं आपको बता दूंगा, और मैं बताऊंगा एन टी पी सी में किस तरह से आप सिलेक्शन पा सकते हो। बाकी मैं आपको बुक भी बता दूंगा, कंटेंट क्या पढ़ना है, कौन कौन से टॉपिक पढ़ने हैं, क्या क्या नहीं पढ़ना है, वो सब कुछ। तो बनिए रहिए मेरे चैनल पर, वीडियो देखते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much video देखने के लिए, धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।